हेलो दोस्तों, welcome to Neetport. उम्मीद है स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों, एनटीए के तरफ से जो Correction Window है वो ओपन कर दिया गया है आज से, यानी आज है 8 अप्रैल और आज से ही Correction Window ओपन कर दिया गया है। नीट का फॉर्म भरते समय यदि आपसे कोई गलती हो गई है तो आप अपने फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं। इसके लिए एनटीए ने पब्लिक नोटिस जारी किया है। तो आइए देखते हैं कि फॉर्म के किस भाग में, किस पर्टिकुलर्स में आप चेंजेस कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें आपके जो एग्जामिनेशन के लिए, जैसे आपको पता है कि 7 मई को होने वाला है, तो ड्यूरेशन जो करेक्शन के लिए आपको दिया गया है वो एट्थ अप्रैल से टेंथ ऑफ अप्रैल 2023 में ग्यारह बजकर पचास मिनट तक आपको दिया गया है। ये हालांकि ब्रोशर में भी मेंशन है, जैसे कि पहले भी हमने कहा था प्रीवियस वीडियोस में कि एनेक्शन में ये Correction Window का टाइम जो है वो मेंशन है, टाइम खाली मेंशन नहीं था, लेकिन Correction Window के बारे में बताया गया था। यहाँ पे एनटीए की तरफ से दोस्तों ये क्लियर कट नोटिस है कि the candidates are allowed to make the correction latest by tenth of April 2023 up to 11:50 PM. There, thereafter no correction in particulars whatsoever will be entertained by the NTA under any circumstances. जी हाँ, अगर आप 10 अप्रैल तक करेक्शन नहीं करते हैं तो उसके बाद कोई भी परेशानी आती है तो वो एनटीए की तरफ से जवाबदेह नहीं है। और जो भी कैंडिडेट्स अपना करेक्शन करना चाहते हैं उनको करेक्शन जो है 10 अप्रैल तक कर लेना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो Correction Window है ये सिर्फ एक ही बार अवेलेबल होगा, इसके बाद अवेलेबल नहीं होगा। और दूसरी ख़ास बात यह है कि यदि आप अपने कैटेगरी में चेंजेस करते हैं, यानी जो एडिशनल चार्जेस होंगे वो आपको देने पड़ेंगे, उसके बिना आपका करेक्शन जो है नहीं हो सकता। एडिशनल चार्जेस मतलब अगर किसी ने पहले एस सी, एस टी या कोई कैटेगरी जो है वो मेंशन किया था और अब वो चाहता है कि वो जनरल कैटेगरी में जाए, यानी उनकी कोई भी इशू हो सकता है और दूसरे कैटेगरी में जा सकता है, तो उस दूसरे कैटेगरी के जो एप्लीकेबल फ़ी है, जाहिर है जो अनरिजर्व कैटेगरी या जनरल कैटेगरी के बच्चे होते हैं उनकी फ़ीस ज़्यादा लगती है, एस सी, एस टी या दूसरे जो अदर कैटेगरीज होती हैं उनकी फ़ीस कम लगती है रजिस्ट्रेशन की। तो अगर पहले आपने एस सी एस टी कर दिया था और आप जनरल करना चाहते हैं तो जो एडिशनल फ़ीस है उसके बिना आप करेक्शन नहीं कर सकते हैं। ये लास्ट पैराग्राफ में मेंशन है, आप पढ़ सकते हैं। और सबको सब चीज़ ऑनलाइन करना है। इसके बावजूद अगर आपको कोई परेशानी आती है तो एनटीए को आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं, जैसे कि आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, और साथ ही ईमेल भी ड्रॉप कर सकते हैं। अब आइए देखते हैं कि किस पोर्शन में, यानी कौन-कौन से पर्टिकुलर्स में आप चेंजेस कर सकते हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप mobile number, email address, permanent address और जो प्रेजेंट एड्रेस है इसके बारे में बात करें तो इसमें आप कोई भी एक्शन नहीं ले सकते, यानी यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा जो कैंडिडेट का नेम है, डेट ऑफ बर्थ है और जेंडर नंबर है, आप इस, इसको भी आप चेंज नहीं कर सकते हैं। अब फादर्स और मदर्स नेम जो है, a candidate can change either father's name और मदर्स नेम, यानी मदर या फादर में से किसी एक का नाम जो है आप चेंज कर सकते हैं या उसमें कोई करेक्शन है तो कर सकते हैं। और उन स्टूडेंट्स के लिए जिनका आधार वेरीफाइड है उनके बारे में बात करें तो candidates can change category and upload category certificate, यानी आप कैटेगरी भी चेंज कर सकते हैं, सब कैटेगरी है जैसे पी डब्ल्यू वगैरह, पी डब्ल्यू डी, तो उसको भी आप चेंज कर सकते हैं और जो आप सर्टिफिकेट है आपको वो अपलोड करना पड़ेगा। इसी तरीके से अगर हम सिटी और मीडियम की बात करें तो उसके बारे में भी कहा गया है कि उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों Correction window का आप फ़ायदा उठाइए, अगर कोई करेक्शन करना है तो 10 तारीख तक आप ज़रूर कर लें। यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली बात यह है कि अभी बिहार में, बिहार के कुछ हिस्सों में जैसे सासाराम और बिहार शरीफ में कुछ अनहोनी हो गई थी, मिस हैपनिंग होती, जिसकी वजह से इंटरनेट जो है वहाँ पे कुछ दिनों तक बाधित था, जिसकी वजह से कुछ बच्चों का जो फॉर्म है वो फिलअप नहीं हो पाया। तो दोस्तों ऐसे में आपको उन सभी, उन सभी क्षेत्रों से आने वाले जो बच्चे हैं, जो स्टूडेंट हैं, उनको चाहिए कि आप जो है एनटीए को डायरेक्टली मेल करें, फ़ोन करें, क्योंकि इसके अलावा और कोई आपके पास चारा नहीं यदि आपने फॉर्म नहीं भरा है तो। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हो सके तो दूसरे तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।